अस्सलाम वालेकुम डियर वीवर्स, आप देख रहे हैं sindhi Teacher। मैं आपको बुनियादी sindhi, basic sindhi, starting sindhi, sindhi कायदे अलिफ बे से पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ। उसके बाद हमने स्टार्ट किया है क्लास 3 टू क्लास 10, क्लास 7 तक sindh text book board की हमने कंप्लीट कर दिए हैं और इन क्लासेस के अलग से प्लेलिस्ट बने हुए हैं, आप अपनी क्लास के मुताबिक जाके पढ़ सकते हैं। जो चैप्टर पढ़ेंगे उसका मुकम्मल उर्दू तर्जुमा करेंगे, उसमें जो भी एक्सरसाइजेज होंगे, क्वेश्चन आंसर, अल्फाज मायने, अल्फाज जुमले जो भी होंगे वो साथ साथ में सॉल्व करते जाएंगे। हमने sindh text book board की क्लास 7 कंप्लीट कर दिए। अब हम पढ़ेंगे class 4 gaba sindhi। ये asan sindhi की ही बुक है। हम इसे gaba sindhi इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये gaba publishers की तरफ से है और इसमें हमने पिछली वीडियो में चैप्टर 15 कंप्लीट कर दिया था। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 16 जिसे sindhi में सबक सोरहून पढ़ते हैं। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास चैप्टर का टाइटल है मियाणी जी जंग। मियाणी एक जगह का नाम है और उसकी जंग के बारे में आज पढ़ेंगे। ये आ, एक पिक्चर दी गई है, शायद ये मियाणी की पिक्चर है। साल अड़ह सौ टेतालीह ईस्वी जी ॻाल्हि आहे। साल अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी की बात है। गाल का मतलब होता है बात। सिंध ते मीरन जी हुकूमत हुई। सिंध पर मीरों की हुकूमत थी। सिंध ते का मतलब होता है सिंध पर, थी का मतलब होता है पेरे पर, हुई का मतलब होता है थी। हैदराबाद ऐं आस पास वारे इलाकनि ते मीर सूबेदार ख़ान हुकूमत कंदो हो। हैदराबाद और उसके आस पास वाले इलाके इलाकों पर मीर सूबेदार ख़ान हुकूमत करता था। इलाकन का मतलब होता है इलाकों। मीरपुर ख़ास वारे इलाके मां मीर शेर मोहम्मद जो हुक्म हलंदो हो। मीरपुर ख़ास वाले इलाकों में मीर शेर मोहम्मद का हुक्म चलता था, यानी कि वहाँ हैदराबाद में दूसरा कोई था और यहाँ पे दूसरा था, लेकिन हुकूमत जो थी मीर सूबेदार ख़ान की थी। होश मोहम्मद शीदी मीरन जे हवेली जो मुलाजिम हो। होश मोहम्मद शीदी मीरों के हवेली का एक मुलाजिम था। अब पहले बता रहे थे कि किसकी हुकूमत थी, अब वहाँ पे कोई मुलाजिम था मीरों के हवेली में। मीर केस प्यार माँ होशो शीदी सडंदा उहा। मीर जो है उसको प्यार से होशो शीदी कहकर बुलाते थे। केस का मतलब होता है उसको प्यार से, होशो शीदी सडिंदा उहा का मतलब होता है होशो शहदी कहकर पुकारते थे। सडिंदा उहा का मतलब होता है पुकारना। होशो शीदी जंगी फ़न जो माहिर ऐं बहादुर हो। होशो शीदी जंगी फ़न का माहिर और बहादुर था। इन्हीं साल अंग्रेज़न सिंध ते कब्ज़ो करण लाइ हमलो कयो। इसी साल अंग्रेज़ों ने सिंध पर कब्ज़ा करने के लिए हुकूमत किया। ते का मतलब होता है पे, पेरे पर, कब्ज़ों का मतलब होता है कब्ज़ा, करण लाए का मतलब होता है करने के लिए, हमलो किया, हमलो की, हमला किया। अंग्रेज़न के अहिड़नि माण्हुनि जी ज़रूरत हुई। अंग्रेज़ों को ऐसे लोगों की ज़रूरत थी।
अहिड़नि माण्हू माण्हुनि का मतलब होता है ऐसे लोगों, माण्हुनि कहते हैं लोगों को। ज़रूरत हुई, ज़रूरत थी। जेकी मीरनि जे घर जा माण्हू हुजनि, जो मीरों के घर का, घर के लोग हों, क्योंकि वो बाहर से आए थे तो उनको यहाँ के लोगों की ज़रूरत थी और ऐसे लोगों की ज़रूरत थी जो कि मीरों के घर के लोग हों। जेकी मीरनि जे घर जा माण्हू हुजनि, जो कि मीरों के घर के लोग हों। हुजनि का मतलब होता है हों। ऐं इक़्तिदार जे लालच मां अचे और इक़्तिदार की लालच मां आकर आकर संदन साथ दें, उनका साथ दें। संदन का मतलब होता है उनका, साथ का मतलब साथ ही होता है, दें का मतलब होता है देना, उनका साथ दें। मीर सूबेदार ख़ान इक़्तिदार जे लालच मां अची वियो ऐं वञी अंग्रेज़नि सां गॾियो। मीर सूबेदार ख़ान इक़्तिदार की लालच में आ गया और जाकर अंग्रेज़ों के साथ मिल गया। अंग्रेज़ अंग्रेज़नि सां गॾियो मतलब अंग्रेज़ों के साथ मिल गया। गॾियो का मतलब होता है साथ। होशो खेसि घणो ई सम्झायो पर हुन न मञियो। होशो ने उन, उनको बहुत ही समझाया। केस का मतलब होता है उनको, होशो ने उनको बहुत ही समझाया यानी कि अपने मालिक को बहुत समझाया, पर हुन ना मनियो, पर उन्होंने नहीं माना। सत्रह फरवरी, सॉरी सत्रह नहीं कहेंगे, sindhi में से कहेंगे सतरहं फरवरी अरिड़हं सौ टेतालीह ईस्वी ते अंग्रेज़नि ऐं मीरनि जे सिपाहीनि मां हैदराबाद खां उत्तर तरफ़ फुलेली वाह जे कब ते मियाणी वटि ज़बरदस्त मुक़ाबिलो थियो। सत्रह फरवरी अठारह सौ तिरालीस ईस्वी पर अंग्रेज़ों और मीरों के सिपाहियों और हैदराबाद और हैदराबाद से शुमाल की तरफ शुमाल की तरफ फुलेली वाह जो है एक वहाँ पे नहर है, हैदराबाद से शुमाल की तरफ एक फुलेली वाह एक नहर है वहाँ पर, और नहर के किनारे कब कहते हैं किनारे को, फुलेली वाह जे कब ते फुलेली वाह के किनारे पर मियाणी वटि ज़बरदस्त मुकाबला थियो। मियाणी के पास ज़बरदस्त मुकाबला हुआ। वट का मतलब होता है पास, मियाणी के पास ज़बरदस्त मुकाबला हुआ। होशो ऐं संदन तोप जे, होशो और उसके तोप चलाने वाले, तोप जे कहते हैं जो तोप चलाते हैं, तोप चलाने वाले अंग्रेज़ फ़ौज ख़िलाफ़, अंग्रेज़ फ़ौजों के ख़िलाफ़ वॾी बहादुरी सां विड़िया, बड़ी बहादुरी से लड़े। वॾी का मतलब होता है बड़ी, विड़िया का मतलब होता है लड़ना। होशो होशो मरसूं मरसूं सिंध न ॾेसूं जो नारो हणंदो। होशो ने मरसूं मरसूं सिंध न ॾेसूं यानी कि मरूंगा मरूंगा लेकिन सिंध नहीं दूंगा, ये नारा गा गाया। जो नारा हणंदो ये नारा लगाया, सॉरी हणंदो का मतलब होता है लगाना। अॻिते वधंदो रहियो, आगे चलता रहा। नेठि पंहिंजे जानिसार साथी सां विढ़ी विढ़ी शहीद थी वियो। आखिरकार अपने जानिसार साथियों के साथ लड़ते लड़ते शहीद हो गया। विड़ंदी विड़ंदी शहीद थी वियो, लड़ते लड़ते शहीद हो गया। होशो शीदी जी बहादुरी जी तारीफ़, होशो शीदी की बहादुरी की तारीफ़ मीरों मीरन सां गॾु अंग्रेज़ बि करणु लॻा। मीरों के साथ साथ अंग्रेज़ भी करने लगे। गॾु का मतलब होता है साथ, करण लगा का मतलब होता है करने लगे। हिन जंग खे मियाणी इलाक़े जे हवाले सां, इस जंग को मियाणी इलाक़े के हवाले से मियाणी जी जंग चवंदा आहिनि। मियाणी जी जंग चवंदा आहिनि, मियाणी की जंग कहते हैं। चवंदा आहिनि का मतलब होता है कहते हैं, क्योंकि ये जंग मियाणी के करीब हुई तो इसको मियाणी की जंग कहते हैं। एक्सरसाइज है, हेठि ॾिनल सवालनि जा जवाब ॾियो। चार सवाल हैं, इनके जवाब देने हैं, कॉपी में किए हैं, इसी वीडियो में आपको बताऊंगी। नेक्स्ट है उर्दू में तर्जुमा करियो। ये चार जुमले हैं, इनके उर्दू में तर्जुमे करने हैं, ये भी कॉपी में लिखे हैं। उसके बाद है हेठि लफ़्ज़नि मां इसम मफ़ऊल ठाहियो ऐं वरजायो। नीचे लफ्ज़ों में से इसमें मफ़ऊल बनाएं और दोहराएं। वरजायो का मतलब होता है दोहराना। लिखियल इसम मफ़ऊल आहे, ये जो नीचे दिए हुए इस तरफ लिखल है, लिखे हुए इसम है, ये जो है मफ़ऊल है। हमें जो है इसम मफ़ऊल दूसरे बनाने हैं। फर्स्ट है, एक उन्होंने दी, दिया है ताकि हमें समझ आए कि क्या करना है। लिखो, लिखियो, लिखियल मतलब लिखना, लिखो, लिखा हुआ। पढ़, पढ़ियो, पढ़ियल, पढ़ना, पढ़ो, पढ़ा हुआ या पढ़ चुका, पढ़ा हुआ या पढ़ चुका, लिखा हुआ या लिख चुका, आप दोनों ही लिख सकते हैं, दोनों ही करेक्ट है। ठा, ठा का मतलब होता है बनाना, कोई चीज़ बनाना। ठा का मतलब होता है बना, ठयो का मतलब होता है बना, बनाओ, और ठयल का मतलब होता है बना हुआ। सुम, सुम का मतलब होता है सोना, और सुमियो का मतलब होता है सो, और सुमियल का मतलब होता है सो, आ, सोया हुआ। हल, हल का मतलब होता है चल, चलना। हलियो का मतलब होता है चलो, और हलियल का मतलब होता है चला हुआ, चली हुई कोई चीज़ होती है उसे हम कहेंगे चला हुआ।
बुध, बुध का मतलब होता है सुनना, बुधो मतलब सुनो और बुधियल सुना हुआ, कोई बात हमने सुनी हुई होगी उस तरह से कहेंगे। उठ, उठ का मतलब होता है उठना, उथियो का मतलब होता है उठो और उथियल का मतलब होता है उठ चुका। जिस तरह से मैंने लिखी हैं आपको इसी तरह से बनाने हैं, लेकिन मैंने आपको इनके मीनिंग्स भी बता दिए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, मियाणी जी जंग कडन लगी? मियाणी की जंग कब हुई? मियाणी जी जंग सत, सत्रह फरवरी अरड़हं सौ टेंतालीह ईस्वी ते लगी। मियाणी की जंग सत्रह फरवरी अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी पर लगी, यानी कि हुई। होशो शीदी केर हो? होशो शीदी मीरन जी हवेली जो मुलाजिम हो। होशो शीदी कौन था? होशो शीदी जो है मीरे मीरों की हवेली का एक मुलाजिम था। मियाणी जी जंग कंहिं जे विच में लगी? मियाणी की जंग किस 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 के दरमियान लगी? विच का मतलब होता है दरमियान। मियाणी जी जंग अंग्रेज़न एंड मीरन जे विच में लगी। मियाणी की जंग जो है अंग्रेज़ों और मीरों के बीच में हुई। मीर सूबेदार खान अंग्रेज़न जो साथ छो ॾिनो। मीर सूबेदार खान ने अंग्रेज़ों का साथ क्यों दिया? मीर सूबेदार खान इक़्तिदार जे लालच में अंग्रेज़न जो साथ ॾिनो। मीर सूबेदार खान इक़्तिदार की लालच में आकर अंग्रेज़ों का साथ दिया। नेक्स्ट एक्सरसाइजेस थी, उर्दू थे, उनको आ, उनका तर्जुमा करना था। सिंधी कुछ जुमले थे उनके उर्दू बनाने थे। फर्स्ट है होशो शीदी मुलाजिम हो। होशो शीदी जो है वो मुलाजिम था। हो होशो बहादुर हो, होशो बहादुर था। मीर सूबेदार सूबेदार अंग्रेज़न जो साथ दिनो। मीर सूबेदार ने अंग्रेज़ों का साथ दिया। नेक्स्ट है होशो वीडियो ऐं शहीद थी वियो। होशो लड़ा और शहीद हो गया। इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट हो गई है। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों और क्लासमेट के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।